Hello guys, welcome to my YouTube channel Medrenal with dialysis. आज का हमारा टॉपिक है Dialysis machine में Test और Preparation का मतलब क्या होता है और इसमें ऐसी क्या-क्या चीज़ें होती हैं जिनके बारे में आज हम जानेंगे। जैसे कि आप इस मॉनिटर में देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा है self check monitor. Self check monitor में ये मशीन जो होती है ये खुद को ही Test करती है कि ये कौन-कौन सी चीज़ें इसके अच्छे से काम कर रही है। अगर कुछ अच्छे से काम नहीं कर रही है तो ये खुद से हमें alarm देती है। ठीक है, तो आज हम ये जो Test है, है ना, मशीन को सबसे पहले हम Dialysis के लिए Test पास करवाते हैं, उसके बाद हम इसे प्रिपरेशन मोड में डालते हैं, then priming करते हैं। प्राइमिंग के बाद फिर हम पेशेंट से इसको कनेक्ट करते हैं थ्रू the dialyser और ब्लड ट्यूबिंग। ठीक है, तो हम Test में डालने के लिए, प्रिपरेशन मोड में डालने के लिए क्या करते हैं, ये हमारा पार्ट ए और पार्ट बी का पोर्ट है, तो इसको हम इस पोर्ट को क्या करते हैं, जो सॉल्यूशन है हमारा डायलिसेट का, जो, जो हमारा सॉल्यूशन है पार्ट ए और पार्ट बी, उसमें हम इसको पुट आउट कर देंगे। Then उसके बाद हम इसको प्रिपरेशन में डाल देंगे, तब ये सेल्फ चेक लेता है। तो सेल्फ चेक में ये इतनी सारी जो चीज़ें हम देख रहे हैं ये क्या होती है उसी के बारे में आज हम डिस्कस करेंगे कि क्या होती है। तो सबसे पहला इसमें होता है मेमोरी और सीपीयू, जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं, है ना। तो मेमोरी मतलब समझ रहे हैं उसका दिमाग, मशीन का दिमाग, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट सीपीयू। तो ये सबसे पहले ये इस चीज़ को मॉनिटर करता है कि उसकी जो मेमोरी है, जो मशीन की मेमोरी है, वो ठीक से काम कर रही है कि नहीं। अब ये कैसे होगा कि इसकी मेमोरी, मतलब कभी मशीन हैंग मार रहा है क्या, कुछ और हो रहा है क्या, ये चीज़ इसको Test करता है। दूसरा चीज़ होता है C L V. C L V में क्या होता है, जो air bubbles रहते हैं उसको ये सर्किट से पास आउट होने के लिए air bubbles क्लैंप का रहता है वहाँ पे मशीन में, उसको ये देखते हैं कि वो क्लैंप अच्छे से काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तीसरा चीज़ होता है uf pump. uf pump जो रहता है ये, अ, पंप के डायरेक्शन और फंक्शन को मॉनिटर करता है। अब ये जो uf pump रहता है ये हम लोग को सामने स्क्रीन पे मशीन की दिखाई नहीं देती है। ये जो uf pump रहता है ये कहाँ रहता है, मशीन के अंदर में होता है। ठीक है, अब ये uf pump क्या करता है, जो हमने पार्ट ए पार्ट बी और जो आरओ रहता है ये उसको मिक्स करने में हेल्प करता है। ठीक है, चौथा होता है ब्लड पंप। ब्लड पंप क्या करता है, speed and direction of the blood pump, मतलब जो ब्लड पंप जो हम सामने देखते हैं ना मशीन में, वो ब्लड पंप अच्छे से काम कर रहा है कि नहीं, ठीक तरीके से घूम रहा है कि नहीं, उसका डायरेक्शन सही है कि नहीं, ये सारी चीज़ों को ये मॉनिटर करता है। उसके बाद पांचवा हम देखते हैं T4 sensor. टी मतलब कि टेम्परेचर, तो ये किसका टेम्परेचर, अ, कर रहा है, डायलिसिस टेम्परेचर मॉनिटर। अगर कभी आपको T4 alarm आ रहा है, उसमें दिखा रहा है कि T4 alarm आ रहा है, उसमें डायलिसिस का कंडक्टिविटी नहीं आ रहा है, उसका टेम्परेचर नहीं आ रहा है, तो आप समझ जाइए कि आपके मशीन में T4 sensor में क्या है, प्रॉब्लम है।
उसके बाद हम देखते हैं टी फाइव, ठीक है। T5 sensor भी क्या रहता है, ये भी टेम्परेचर से रिलेटेड ही रहता है और ये क्या करता है, जो T5 रहता है अंदर में मॉनिटर सर्किट लगा होता है मशीन के, उसको ये देखता है कि वो सही तरीके से काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। उसके बाद सेवेंथ नंबर हम देखते हैं कंडक्टिविटी फर्स्ट सेंसर, ठीक है। T4 में हमने क्या देखा, डायलिसिस कंडक्टिविटी। अब इसमें क्या देख रहे हैं, डायलिसिस कंडक्टिविटी इसका मॉनिटर, मतलब वो अच्छे से मॉनिटर कर रहे हैं कि नहीं वो सर्किट, इस चीज़ को देखेंगे। एट नंबर में होता है कंडक्टिविटी टू सेंसर, इसमें होता है कंडक्टिविटी टू मॉनिटर सर्किट, जो उसको वो टेस्ट लेता है। तीसरा इसमें होता है कंडक्टिविटी थ्री सेंसर, मतलब कुल मिला के तीन सेंसर होते हैं कंडक्टिविटी के, कंडक्टिविटी फर्स्ट, कंडक्टिविटी सेकंड और कंडक्टिविटी थर्ड। तो ये इसको क्या करता है, मॉनिटर करता है, मॉनिटर सर्किट को ये टेस्ट करता है कि वो सही से काम कर रहा है कि नहीं। फिर आता है T six sensor. T six sensor भी क्या करता है, टेम्परेचर मॉनिटर, लेकिन जो मॉनिटर का टेम्परेचर रहता है ये उसको टेस्ट पास करता है। उसके बाद होता है बी एल डी, ठीक है, blood leak detector, मतलब ये एक सेंसर होता है जो ये मेज़र करता है कि कहीं से हमारे डायलिजर से, ट्यूबिंग से कहीं से ब्लड लीक तो नहीं हो रहा है, ठीक है। तो ये alarm करता है अगर कहीं से ब्लड लीक होता है तो। उसके बाद वेनस प्रेशर सेंसर, ये तो आप जानते ही हैं कि वेनस प्रेशर मॉनिटर सर्किट होता है, ठीक है, उसमें सेंसर लगा होता है। अगर कभी वेनस प्रेशर लो हो रहा है, हाई हो रहा है, तो हमें पता चल जाता है, जो कि मशीन के बाजू में लगी होती है वेनस प्रेशर का और आर्टेरियल प्रेशर का, जिसमें हम ट्रांसड्यूसर प्रोटेक्टर लगाते हैं, उससे हमें पता चल जाता है ट्यूबिंग कनेक्ट करते टाइम, है ना, कि कितना आर्टेरियल प्रेशर है, कितना वेनस प्रेशर है। उसके बाद ये आर्टेरियल प्रेशर मॉनिटर वही है। देन उसके बाद फोर्टीन है बाईपास वॉल्व। बाईपास वॉल्व क्या रहेगा, जो हम दो डायलिसेट में, डायलिसेट का जो चैम्बर रहता है उसमें हम कनेक्ट करते हैं कंपार्टमेंट में, ये उसको देखते हैं कि उसमें अगर डायलिसेट फ्लो को चेक करते हैं कि टू द डायलिजर अच्छे से हो रहा है, बाईपास ऑप्शन जा रहा है कि नहीं जा रहा है। अगर नहीं हो पा रहा है, डायलिसेट नहीं जा रहा है डायलिजर में उस टाइम पे। टी सेवन सेंसर में क्या होता है, ये भी टेम्परेचर मॉनिटर होता है। आपने मशीन में देखा होगा बी डी सी पी बबल्स का एक एक बटन लगा हुआ होता है, तो ये B D C P U क्या है, वो बबल्स का रहता है, उसको ये मॉनिटर करता है कि ये अच्छे से काम कर रहा है कि नहीं, क्योंकि air bubbles भी पेशेंट के बॉडी में नहीं जाने चाहिए। तो ये आज का मेरा टॉपिक था टेस्ट के बारे में, हमने जाना। इसी से रिलेटेड क्या है, alarm भी हमें पता चलता है, बीच-बीच में जो इंडिकेशन होते हैं ये इसी के थ्रू होते हैं। सो थैंक यू गाइस, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे शेयर ज़रूर करें और नोट्स के लिए मुझे टेलीग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। Thank you.